ओके तो इस वीडियो में देखेंगे इंट्रोड़क्शन टू कम्बाइन फुटिंग और स्ट्रैप फुटिंग और सब्जेक्ट है हमारा आज का बिल्डिंग मेटेरियल्स और कंस्ट्रक्शन तो चलता है क्वेश्चेंज की तरफ पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि कम्बाइन फुटिंग में भी कम्बाइन फुटिंग क्या क्या रह सकता है रेक्टेंगूलर कम्बाइन फुटिंग रह सकता है ट्रापेज़र्ल कम्बाइन फुटिंग रह सकता है तो यहाँ पे देखेंगे, देखो, combine footing का मतलब एक ऐसा spread footing जो दो column को support करता है एकी साथ, जैसे अगर यहाँ पे बनाए हमने एक rectangle और यह रहा footing जो support करेगा column number 1 और column number 2 को, तो इसको क्या बोलेंगे, rectangular combined footing, अभी इसको rectangular combined footing बोला और यह रहा दूसरा आपका trapezoidal combined footing, तो इन दोन में फरक क्या है, देखो, यहाँ पे column number 1 और column number let's say 2, यह भी column number 1, column number 2, पहले किसमें क्या हुआ, कि column number 1 और column number 2, दोनों का जो load था, वो कैसा था, same, इसलिए constant type का putting वहाँ पे combine provide किया, rectangular, क्यूंकि दोनों का load divided by area, यह जो intensity वाला factor था, वो था same, intensity क्या रखना है, कैसा रखना है same रखना है, okay, intensity of column 1, intensity for column 2 should be same, यह दोनों same चाहिए, इसलिए क्या किया, दोनों का load same था, तो I is equal to what, load upon area, तो यह दोनों के लिए रहेगा same, इसलिए कौन सा combine putting, rectangular combine putting, okay, अभी दूसरा देखेंगे, यहाँ पे column number 1 और column number 2 में एक चीज़ का परक, जो है load का, column number 1 पे load है कम, और column number 2 पे load है ज्यादा, तो अभी हमें एक चीज़ क्या maintain करके चलना है, combine coding provide करते time, कि intensity maintain करना है, same, intensity is equal to what, load by area, तो इसका कम load करके इसको मिला area कम, इसका ज्यादा load करके इसको देना पड़ा area ज्यादा, क्योंकि यह जो I वाली चीज़ ते intensity वो रखना था हमें same, okay, तो यह होत आ है, trapezoidal combine footing, अब तीसरी चीज़, combine column wall footing, combine column wall footing ऐसा कुछ दिया जा सकता है, जैसे यह rectangular combine column wall footing, जहाँ पे एक combine footing भी आया, और wall भी आया, यह रहा अपका trapezoidal combine wall footing, okay, column 1, column 2 और यह साथ में, adjacent में रही आपकी wall, okay, therefore combine footing क्या क्या रह सकता है, rectangular combine footing, trapezoidal combine footing, combine column wall footing, जो distribute करेंगे हम दो चीज़ों में, rectangular combine column wall footing, और trapezoidal combine column wall footing, okay, तो इसके साथ आगे बढ़ेंगे, yes, option कौन सा टिक करना है, all of the above, क्योंकि यह सारे के सारे तो type भी तो है, okay, आगे बढ़ेंगे, ठीक है जी, in case the two column of combine footing carry same load, then fill in the blank is provided, अगर दो column का combine footing के अंदर, जो हमें 2 column combine करना है, footing में, एक ही, अगर दोनों same load carry करते हैं, तो क्या करेंगे, अब भी हमने डिसकस किया, यह रहा column 1, यह रहा column 2, दोनों का load, जो उन column के उपर आने वाला है, वो same है, तो क्या करेंगे, intensity को maintain करना है, same, तो दोनों का load same है, तो क्या करेंग area भी same ही रखेंगे, तो यहाँ पर क्या गिया, हमने कौन से type का combine footing provide किया, rectangular, और दोनों का load अलग-अलग रहता था, तो क्या provide करते थे, trapezoidal combine footing, तो यहाँ पर क्या बोला है, carry same load, focus इस पर करेंगे, और हम इस दोनों column को provide कर देंगे, एक ही footing, वो भी कैसी, rectangular, तो option कौन सा बन कि अगर दो column same load नहीं carry करेंगे, तो क्या provide करेंगे हम, फटक से यहाँ पर answer टिक करेंगे, trapezoidal combine footing, अभी क्यों, चोटा सा discussion ले लेंगे हैं यह रहा column 1, यह रहा आपका column 2, इसका load है कम, for example, इसका load है ज्यादा, इसको plus कर दिया, plus plus बोलेंगे, इसको खाली plus बोलेंगे, इस intensity का, वो maintain करके चलना है, same, तो क्या करेंगे, load upon area वाला item यहाँ पर रखना पड़ेगा, कम, load upon area यहाँ पर ज्यादा रखना पड़ेगा, क्योंकि load ज्यादा है, तो ज्यादा area देखे, I factor जो intensity, same ही आपको रखना है, soil के उपर, okay, throughout the soil, आपको intensity, एक value maintain करके चलना है, जो soil के bearing capacity से कम है, उतना ही pressure डालेंगे, okay, तो यहाँ पर क्या provide करना, trapezoidal combined footing, alright, आगे बढ़ेंगे, match the pair, तो पहले वाले कॉलम में दिया है, कौन से डाइप के कॉलम और कौन से डाइप का load, दूसरे वाले कॉलम में दिया यहाँ पर कौन से डाइप की footing, okay, तो पहले कॉलम की पह प्रोइड करेंगे, rectangular combined footing, rectangular combined footing, okay, rectangular footing, यहाँ पर कमाइन चाहिए था, एकके लिए, okay, rectangular combined footing, topic आपका, वीडियो का combined footing है, तो ओवियसली इसने होना चाहिए था, rectangular combined footing, okay, और यह वाला कौन सा, trapezoidal combined footing, तो पहले कॉलम के पहले चीज के लिए, पहले अटम के लिए, two columns with equal load, क्या प्रोइड करेंगे, rectangular footing, तो यहाँ पर लिए, C, then, दूसरी चीज है, पहले कॉलम में, two columns with unequal load, load unequal रहा, तो कौन से टाइब का footing प्रोइड करेंगे, trapezoidal combined footing, तो यहाँ पर लिए, A, क्योंकि A में हमारे पास इसका answer है, trapezoidal combined footing, okay, उसके बाद, two columns on separate footing, connected by a beam, okay, two columns on separate footing, connected by a beam देखो, जब भी हमें combined footing provide करना possible ना हो, तो एक कॉलम के load को दूसरे कॉलम तक अगर ले के जाना है, तो हम क्या करेंगे, दोनों footing को isolated, यह कर देंगे provide, बीच में एक beam use करेंगे, connectivity के लिए, load transfer के लिए, तो इसको बोला जाता है, strap beam, okay, इसको क्या बोलेंगे, strap beam, तो इसको ब connected by a beam के लिए answer आएगा आपका B, 1 का C, 2 का A, 3 का B, तो यह present है, ऐसा sequence, option B में, okay, 1C, 2A, 3B, therefore, हमें मिल गया answer, सारी की सारी pairs होगे, match, चलो, आगे एक question के तरब देखेंगे, select the correct statement regarding strap putting, strap putting के बारे में, सही जो statement है, वह ही select करना है, आखरी एक option दिखता है, all of the world, इस में से एक भी गलत मिला, तो अपने आप जो option D है, all of the above के chance हो जाएंगे 0, तो चलो, देखेंगे, it is provided when provision of combined footing is not possible, यह option एकदम सही है, जब हमें combined footing provide करना possible नहीं, दोनों कॉलम की position बहुत जादा दूर है, उस case में हम combined footing नहीं provide करेंगे, we will provide what, we are going to provide isolated footing, independent footing प्रोवाइट करेंगे, और ब के लिए strap beam provide करेंगे, तो it is provided when provision of combined footing is not possible, यह point है, बिल्कुल सही, दूसरी चीज़, it can be used for any number of column, नहीं, strap footing जब भी provide करना है, तो यह provide करेंगे खली 2 column के लिए, not for any number of column, only 2 column, that's why option B जो यहाँ पे दिया गया, वो है गलत, therefore, D वाला जो option है, all of the above, इसको अभी से कट कर देंगे और देखेंगे, C वाला पकका पकका गलती है क्या, okay, strap footing is also called as strip footing, नहीं, strap footing और strip footing दोनो अलग-अलग independent terms है, strap footing एक independent type का footing है, जिसके अंदर 2 column को separate footing प्रोवाइड करके connect किया जाता है, strap beam से, और strip footing जो है, वो spread footing का एक type है, okay, that's why, strap footing को strip footing या फिर strip footing को strap footing बूलना एक दम ही गला, तो option C हो गया, strong, तो यहाँ पर एक ही option सही, it is provided when provision of combined footing is not possible, okay, चलेंगे आगे question की तरफ, okay, the strap beam in strap footing, okay, strap beam के बारे में कुछ यहाँ पर कहना चाहते है, doesn't remain in contact with ground below, act as a transfer medium, और doesn't transfer load to the soil, तो सबसे पहले एक छोटा सा diagram बना लेंगे, strap footing का, okay, तो यह रहा, plan में हम देखते हैं, इसको, यह रहा पहला column और उसका independent footing, यह दूसरा column, यह उसका independent footing, और यह रहा अपना strap beam, इसको क्या बोलेंगे, strap footing, सेम चीज़को बनाएंगे, cross section में, यहाँ से ले लेते, cross section, okay, और इसको अगर cross section में बनाया, तो यह रहा आपका column, okay, यह रहा इसका footing, यह रहा footing, column number two का, यह रहा column number two, okay, और यह रहा आपका strap beam, एक चीज़ यहाँ पर notice करना, हमने जब strap beam बनाया, तो इसको bottom पर नहीं बनाया, क्योंकि, strap beam ground के contact में नहीं रहता, okay, जिससे, पहला ही point हमारा clear हो जाता है, option में दिया हुआ, doesn't remain in contact with the ground below, yes, यह बात एकदम सही है, कि strap beam जो है, इसको क्या बोलेंगे, strap beam, यह दो footing को, एक bridge ज जोड़ता है, load के transfer के लिए, एक column का अगर जाधा लोड़े, तो वो transfer उस bending moment को, उस load को transfer करके, दूसरे column तक के ले के जाने के लिए, एक transfer medium जैसा काम करेगा, वो खुद ground के contact में भी नहीं रहता, और ground के उपर कोई भी load transfer भी नहीं करता है, okay, independent यह एक transfer medium है, column 1 और column 2 के बीच में load transfer करने के लिए, okay, तो second point यहाँ पर ही clear हो गया, act as transfer medium for loads of 2 column, yes, यह भी point सही है, उसके बाद doesn't transfer load to soil below, यह soil के contact में है यह नहीं, तो load transfer कैसे करेगा, तो यह option भी हो गया सही, तो अगर तीनों option सही है, तो option कोंसा टिक करेंगे, option D, okay, तो यह रहा आपका answer, option D, तो इस वीडियो में हमने देखा combine footing और strap footing का introduction, इनका जो details है वो हम अलग से एक वीडियो में 25-30 question के साथ पूरा-पूरा detailing, design, planning पूरा-पूरा लेंगे, okay, फिलहाल के लिए यह था strap footing और combine footing का introductory part, hope आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अगर अच्छा लगा, तो press करो like button, अपने दोस्तों में इसको share करो, उसके बाद channel अच्छा लगा, इस वीडियो से आपने कुछ नई चीज़ सीखे, तो इस channel को करना subscribe, ऐसे ही वीडियो में डालते रहता हो, okay, एक main channel भी है अप civil engineering के pure memes देखना है, तो instagram पे find करो, add direct simplified learning civil, okay, यहाँ पे हम memes डालते रहता है, witty memes, quirky memes, purely civil engineering memes, take care and bye bye